हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, मेरे हस्बैंड का वर्क फ्रॉम होम ख़त्म हो चुका है, उनका ऑफिस स्टार्ट हो चुका है वीक में दो या तीन दिन के लिए। तो आज उन्होंने ऑफिस जाने से पहले मुझसे कहा, आज मेरे लिए कुछ अच्छा सा डिनर बना के रखना। तो फ्रेंड्स, मैंने सोचा अगर मैं अच्छा सा डिनर बना करके रखूँ तो अच्छा सा ब्लॉग भी बना दूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ KabuliChana DumBiryani. तो फ्रेंड्स, चलते हैं इस रेसिपी की तरफ। अगर आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले काबुली चने को हम चार पाँच घंटे के लिए भिगो देंगे। उसके बाद कुकर में पानी डाल के, नमक डाल करके चार पाँच सीटी लगा करके हम इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे। और फ्रेंड्स, जब यहाँ पे हमारे छोले बॉईल हो जाएंगे तो छोले में बचा हुआ जो पानी है उसे हम फेंकेंगे नहीं, उसे हम बचा के रखेंगे, वो आगे हमारे काम आएगा। अब देखिए, ये है छोला और छोले का बचा पानी। अब हम चलते हैं राइस की तरफ। तो फ्रेंड्स, अब हम एक पैन में पानी लेंगे, उसमें एक चम्मच घी डालेंगे और अब हम इसमें खड़े मसाले डालेंगे जैसे तेज़पत्ता और इसके बाद में ये स्टार एनिस है, इसको चक्रफूल कहते हैं हिंदी में, दालचीनी, लौंग, हरी इलायची और जीरा। इसके बाद फ्रेंड्स, हम इसमें एक नींबू निचोड़ देंगे और नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। जब पानी अच्छे से खौलने लगेगा तो इसमें हम राइस डालेंगे। राइस को मैंने धो के आधा घंटा भिगो दिया था। तो फ्रेंड्स, इसके लिए अच्छा बासमती राइस लीजिएगा। अब पैन को हम थोड़ा सा चलाएंगे, इसके बाद हम इसको लिड लगा के कवर कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छा बॉईल हो रहा है। अब हम चेक करेंगे कि हमारा राइस हो गया या नहीं। फ्रेंड्स, बिरयानी के लिए राइस हंड्रेड परसेंट कुक नहीं चाहिए होता है, एटी परसेंट कुक राइस चाहिए होता है। तो देखिए, ये राइस हमारा हो गया है, एटी परसेंट कुक हो चुका है। अब हम राइस को छान के अलग निकाल के एक तरफ रख लेंगे। तो फ्रेंड, अब हम प्याज की प्रिपरेशन करेंगे। हमें बिरयानी के लिए कुरकुरे से डीप फ्राई प्याज चाहिए होते हैं। तो हम एक पैन लेंगे, उसमें थोड़ा ज़्यादा तेल डालेंगे और दो बड़े स्लाइस किए हुए लंबे लंबे स्लाइस में दो बड़े प्याज को हम अच्छे से डीप फ्राई करेंगे। ये डीप फ्राई करने में कम से कम पाँच से छः मिनट लग जाते हैं और इसको हम तब तक फ्राई करेंगे फ्रेंड्स जब तक एकदम गोल्डन ब्राउन ना हो जाए।
और देखिए फ्रेंड, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा प्याज हो चुका है, एकदम बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल के किनारे रख लेंगे। और फ्रेंड्स, अब हम करेंगे छोले की प्रिपरेशन। सारी चीज़ें हमने अरेंज कर ली है, अब हम छोले बनाएंगे। तो एक पैन में ऑयल लेंगे और थोड़े खड़े मसाले। तो फ्रेंड्स, खड़े मसाले में हम लेंगे लौंग, इलायची, दालचीनी और काली मिर्च। और इसमें अब हम जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालेंगे और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। इसके बाद मैंने जो tomato puree बनाई थी, मैं वो प्यूरी डालूँगी। अगर आपके पास प्यूरी नहीं है तो आप इसमें दो बड़े कटे हुए टमाटर डाल सकते हैं और अच्छे से उसको गलने तक फ्राई करेंगे। देखिए फ्रेंड, मैंने प्यूरी डाली थी तो ये फटाफट हो गया है। प्यूरी के लिए मैंने ऑलरेडी व्लॉग बना रखा है, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर अपने स्वाद के हिसाब से और हल्दी। सूखे मसालों को एक मिनट फ्राई करके अब हम छोले डाल देंगे और छोलों को अच्छे से मिक्स करेंगे। हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी किशमिश और थोड़े से काजू। बिरयानी बने और उसमें ड्राई फ्रूट ना पड़े तो बिरयानी में मज़ा ही नहीं आएगा। इसको बहुत अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी दो चम्मच अच्छे से फिटी हुई दही और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर तक अच्छे से भूनेंगे। और फ्रेंड्स, अब हम इसमें डालेंगे बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला मार्केट में ईज़िली अवेलेबल है। अब हम इसमें डालेंगे फ्रेंड्स वो जो छोले का हमने बॉईल किया हुआ पानी बचा के रखे रखा हुआ था, छोला स्टॉक, वो डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, वो डालने से क्या होता है ना, आपको पानी पकाना नहीं पड़ता है, ऑलरेडी पका हुआ पानी होता है। अब हम इसमें डालेंगे नमक। हमने छोले में भी नमक डाला है, हम इस पे भी नमक डाल रहे हैं, हमने राइस में भी नमक डाला है, तो नमक आप अपने अंदाज से सोच समझ के डालिएगा। और देखिए अब हम इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। ये बहुत अच्छे से हो गया है, देखिए अच्छे से तेल छोड़ दिया है। अब हमारा छोला यहाँ पे पूरा रेडी हो गया है। अब फ्रेंड हम करेंगे बिरयानी की लेयरिंग। अब जिस बर्तन में हमें बिरयानी में दम लगाना है उस बर्तन में नीचे का एक लेयर हम छोले को बहुत अच्छे से बिछा देंगे।
थोड़ा मोटा लेयर बिछाइएगा, नीचे की लेयर थोड़ी मोटी बिछाई जाती है। उसके ऊपर दूसरी लेयर हम राइस की बिछा देंगे। अगर आप चाहें तो ये तेज़पत्ता डाल सकते हैं, मैं निकाल दे रही हूँ क्योंकि फ्लेवर ऑलरेडी राइस में आ चुका है। अब हम अच्छे से राइस को इसके ऊपर लेयर करेंगे। और हमने आधा छोला इसमें डाला है, आधा हमने बचा के रख लिया है दूसरी लेयर के लिए। इसी तरीके से हम आधा राइस डालेंगे, आधा हम बचा के रख लेंगे। अब इसके ऊपर हम डालेंगे वो प्याज जो हमने फ्राई करके रखे हुए हैं। अब इसके ऊपर हम ग्रीन चिली स्लाइस करके डाल रहे हैं, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और अब मैं इसको धनिया पत्ता ऊपर से डाल रही हूँ। पुदीना पत्ता भी डाला जाता है पर मेरे पास इस वक्त नहीं अवेलेबल था तो मैंने नहीं डाला है। पुदीना से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और अब मैं इसके ऊपर एक नींबू निचोड़ रही हूँ। और अब इसमें डालूँगी मैं थोड़ा सा घी। और अब इसके ऊपर मैं बिरयानी मसाला थोड़ा सा डालूँगी। और फ्रेंड्स, मैंने कटोरी में थोड़ा सा केसर का दूध बना करके रखा है, केसर डाल के थोड़ा सा केसर का दूध डालेंगे इसमें और डालेंगे लास्ट में केवड़ा एसेंस। अब थोड़ा सा नमक इसके ऊपर मैं और डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये हमारी पहली लेयरिंग हो चुकी है। अब हम दूसरी लेयरिंग करेंगे। जितना बचा हुआ छोला है वो हम अच्छे से राइस के ऊपर अच्छे से बिछा देंगे। अब जो राइस बचा हुआ है उस पूरे राइस को हम इसके ऊपर अच्छे से लेयर कर देंगे। और अब जो प्याज बचे हुए हैं उस प्याज को हम इसके ऊपर लेयर कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे ग्रीन चिली, हरा धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता, नींबू निचोड़ देंगे इसके ऊपर।
केसर का दूध डाल देंगे और केवड़ा एसेंस डाल देंगे। फिर हम डालेंगे बिरयानी मसाला और नमक और देसी घी भी डालेंगे फ्रेंड। इसके बाद हम इसको अच्छे से कवर कर देंगे फॉइल पेपर से। अगर आपको चाहिए तो आप आटे से जैसे दम दिया जाता है आप वैसे भी दे सकते हैं, आटा सान के चारों तरफ से कवर करके, बट मुझे फॉइल से देना इजी लगता है तो मैं फॉइल लगा देती हूँ। और फिर इसको अच्छे से कवर कर देते हैं लिड से। अब इसको धीमी आंच पर 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ देंगे, एकदम धीमी आंच पे। फ्रेंड देखिए ये 20-25 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसको ओपन करके आप लोग को दिखाती हूँ। देखिए कितना यमी यमी लग रहा है। देखिए फ्रेंड्स ये अंदर तक अच्छे से हो गया है। और अब मैं आपको दूसरे बोल में इसको निकाल के दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स ये कितना अच्छा हुआ है, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरा व्लॉग आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Bye friend.